Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे through the eyes of the people. ठीक है, अब देखिए क्या है, आपको यहां पे समझना होगा इस चीज को कि अभी तक जो हमने देखा, तो अभी तक हमने क्या देखा कि एक ग्राउंड बन गया था। किस चीज के लिए? फुटबॉल नहीं खेलना है, एक ग्राउंड बन गया था रिवॉल्ट ऑफ 1857 के लिए। ठीक, अब वो जो पूरी सिचुएशन डेवलप हुई थी, उस सिचुएशन को लोगों ने कैसे देखा, तो through the eyes of the people में हम वही पढ़ने वाले हैं कि how people perceived the conditions before the revolt of 1857। ठीक है, जो भी फैक्टर जो ट्रिगर कर रहे थे ना कि हां अब रिवॉल्ट होगा, तो उन, उन सारे फैक्टर्स के कारण से जो स्थिति बनी थी, जो परिस्थितियां देखने को मिल रही थी, तो वहां पे लोगों ने कैसे चीजों को परसीव किया, how they perceived, उनका क्या दृष्टिकोण रहा होगा। तो अब हम वही देखने वाले हैं through the eyes of the people कि हम देखेंगे लोगों ने किस तरह से चीजों को देखा। ठीक है, तो देखो यहां पे रिवॉल्ट जो हुआ, ठीक है, तो लोगों के द्वारा ही हुआ है, दिखती बात है। और रिवॉल्ट क्या बताता है? लोगों का माइंडसेट बताता है, mindset of the people. Revolt में लोगों का क्या माइंडसेट रहा, लोगों ने किस तरह से देखा। अब मान लो क्या हो रहा है, जैसे कि एग्जाम्पल देते हैं, तो एक एग्जाम्पल के लिए जैसे हम देखें क्या कि एक इंसान था, वो दौड़ रहा था, तो उसको देखने वाला क्या, देखने वाला तो ये भी सोचता है कि ये कुछ गलत काम करके दौड़ रहा होगा। ठीक है, अब देखने वाला क्या देख सकता है कि नहीं नहीं, वो अपनी हेल्थ कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए दौड़ रहा होगा। कोई ये भी सोच सकता है क्या कि उसके पीछे शायद कोई, अ, अ, कोई उसे पकड़ रहा होगा, कोई या फिर किसी, अ, कारण से डर के मारे दौड़ रहा होगा। तो देखने वाले के पर्सपेक्टिव अलग हो सकते हैं। तो उसी तरह से जो रिवॉल्ट हुआ है ना, तो रिवॉल्ट में क्या होता है, देखो यहाँ पे समझो, ये जो रिवॉल्ट हुआ है, तो इस रिवॉल्ट में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, और लोगों ने जब पार्टिसिपेट किया तो लोगों के माइंडसेट भी अलग-अलग रहे होंगे। ठीक है, तो अब हमारे पास में क्या है, हमारे को ये देखना है कि what people were seeing at that time. ठीक है, लोगों ने किस तरह से रिवॉल्ट को देखा, वो जो सिचुएशन डेवलप हुई उसे कैसे देखा। तो दो सोर्स है आपके, द लिस्ट ऑफ 84 रूल्स और दूसरा है there was, uh, soon excitement in every regiment. ठीक है, तो इन दोनों सोर्सेस के थ्रू आपको ये समझना होगा इस चीज को कि, उम, क्या लोगों का पर्सपेक्टिव रहा था। यहां पे जैसे, अ, एक बुक है मझा प्रवास, ये किसके द्वारा लिखी गई है, सोर्स वन में बताया, विष्णु भट्ट गोडसे। ठीक है, तो ये, अ, ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते थे और ये क्या, अ, मथुरा जा रहे थे। ठीक है, ऑन, अ, ऑन देयर, ये मथुरा जा रहे थे अपने अंकल के साथ में। ये इनकी बुक है मझा प्रवास। मझा प्रवास मतलब क्या होता है, प्रवास का मतलब समझते हो आप, मूवमेंट जो होता है प्रवास। तो मझा उनका जो प्रवास था उसके बारे में उन्होंने बताया अपनी बुक में कि, अ, 1857 के पहले क्या है, अ, वो अपने अंकल के साथ में देयर, अ, देयर इन्होंने गला-, गलत लिखा यहाँ पे, ठीक है, their, uh, their journey to attend a yajna being organised in Mathura and their observations. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि, अ, जब उनके अंकल और वो दोनों मिलके कहाँ जा रहे थे, मथुरा जा रहे थे। तो मथुरा एक यजना, एक कह सकते हैं रिलीजियस सेरेमनी के लिए जा रहे थे। तब वहाँ पे उनको रास्ते में कौन मिलते हैं, कुछ सिपाही मिलते हैं। कुछ सिपाही उन्हें क्या बोल देते हैं, तो सिपाही उन्हें मना बोल देते हैं कि आपको क्या है, आपको नहीं जाना है आगे। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा एक अपहीवल होने वाला, एक रिवॉल्ट होने वाला है। तो सिपाही ने उन्हें चेतावनी दे दी थी कि आगे मत जाना। क्यों? क्योंकि आगे एक रिवॉल्ट होगा और रिवॉल्ट में तुम कहीं फंस गए, ठीक है, तो दिक्कतें हो जाएगी तुम्हें बहुत सारी, ठीक है। अब वो रिवॉल्ट के पीछे कारण क्या बताया गया, तो पूरा कारण भी समझो, जैसे वो एक्सप्लेन करते हैं उन्हें, ठीक है। The English were determined to wipe out the religion, religions of Hindus and Muslim. They had made a list of 84, 84 rules and announce these in gathering of all big kings and princes in Calcutta, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स ने ये डिसाइड कर लिया कि हिंदू मुस्लिम के रिलीजन को क्या करना है, पूरी तरह से वाइप आउट करना है। इसके लिए उन्होंने बहुत सारे रूल्स वगैरह बना लिए और राजाओं को बता दिए, लेकिन राजा इससे खुश नहीं है। तो they said that the kings refuse, ये मतलब ये बात उन्हें सिपाहीज ने बताई थी। तो विष्णु आ, क्या नाम है उनका, ठीक है, हाँ, विष्णु भट्ट गोडसे जो है, तो वो अपनी बुक में लिखते हैं ऐसा कि सिपाहीज ने उन्हें बताया, they said that the kings refuse to accept these rules and warned the English of dire consequences consequences and massive upheaval if these are implemented. तो राजा जो थे, जिन नवाबों को उन्होंने बताया कि 84 रूल्स को हम इंप्लीमेंट करने वाले हैं, अगर इंप्लीमेंट करेंगे तो हमारे आ, हमारी जो राज्य की जो भी प्रजा है वो क्या करेगी, वो एक मैसिव अपहीवल कर देगी, आपके अगेंस्ट में रिवॉल्ट कर देगी। उन्होंने सारे राजा नवाब सभी लोगों को जिनको बुलाया तो उन्होंने चेतावनी देके आ गए ब्रिटिशर्स को, ठीक है। रिटर्न ये हो गया यहाँ तक। फिर that the king all return to their capitals in great anger, all the big people began making plans. The date was fixed for the war of uh, religion and the secret plan had been circulated from the cantonment in Meerut by letters sent to different cantonments. तो सिपाहीज को भी इंक्लूड किया जाएगा और सभी जगह क्या है बात फैल गई है। तो इस तरह से विष्णुदत्त गोडसे जो है तो अपनी बुक में इन सारी चीजों को क्या करते हैं, विष्णु भट्ट गोडसे अपनी बुक में इन सारी चीजों को स्पेसिफाई करते हैं और वो बताते हैं। तो आप अगर देखोगे through the eyes of the people, तो लोगों ने एक पर्सपेक्टिव बताया है आपको, एक डायमेंशन से, इस डायमेंशन से देखने की कोशिश करो कि जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 होने वाला है, तो इस रिवॉल्ट ऑफ 1857 के पहले लोग भाप चुके थे कि देश में कुछ बड़ा होने वाला है। जैसे ऐसा रहता है ना कि एक एग्जाम्पल लेते हैं, ये कोरोना सिचुएशन में आपको लगा कि केसेस बढ़ने वाले हैं भैया, ठीक है, तो स्टार्टिंग में एकदम जब लॉकडाउन लग रहा था तो केसेस बढ़ रहे थे, तो लोगों को ऐसा लग गया कि हाँ केसेस बढ़ रहे हैं, दिक्कत हो सकती है, देश बंद हो सकता है, लोगों ने भांप लिया उस चीज को, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पे भी जो लोग ऑब्जर्व कर रहे थे चीजों को, उन्होंने देख लिया कि हाँ रिवॉल्ट जो है वो तो होना तय है, ठीक है। अब दूसरा जो सोर्स है तो क्या है, there was soon excitement in every regiment. तो इसमें क्या है, मेमोरीज ऑफ सूबेदार सीताराम पांडे, ठीक है। सूबेदार सीताराम पांडे एक सिपाही थे, इन्होंने 48 इयर्स तक कंपनी ब्रिटिश आर्मी में सर्व किया, ठीक है, ब्रिटिश आर्मी में सर्व किया। ये फ्रॉम सिपाही टू सूबेदार, तो सिपाही की रैंक से सूबेदार तक गए, सूबेदार तक बने, ठीक है। और इन्हों, इन्होंने जब रिवॉल्ट ऑफ 1857 में क्या किया, ब्रिटिश का साथ दिया था, मतलब इन्होंने अपनी एक बुक लिखी, उसमें सारी चीजें बताई गई। तो उन्होंने ब्रिटिश का साथ दिया और जो रिवॉल्ट हुआ तो उसे सप्रेस करने में मदद की। और जब वो रिवॉल्ट को सप्रेस कर रहे थे तो जो रेबल्स थे, जो बागी लोग थे ना, जो जिन लोगों ने आवाज उठाई थी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, तो उन बागियों में इनके खुद के बेटे भी थे और इन्होंने अपने बेटे की मृत्यु होते देखी अपनी आँखों के सामने, ठीक है। But he was loyal to the British, तो मतलब ये उनके अंदर की वो एक क्वालिटी कह सकते हो आप कि his loyalty towards British was more. अब वो बात अलग है कि इन्हें भी रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट कर लेना चाहिए था, लेकिन वो उनका पर्सपेक्टिव है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, तो उन्होंने बुक लिखी और उस बुक को फिर क्या है, जो कमांडिंग ऑफिसर थे उस समय रिवॉल्ट में, रिवॉल्ट को सप्रेस करने में, नॉर्गेट, तो उन्होंने, उन्होंने बुक अवधी लैंग्वेज में लिखी थी, ठीक है, तो अवधी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करी। अब उस बुक में इन्होंने एक पर्सपेक्टिव बताया क्या, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिवॉल्ट को सपोर्टिंग पर्सपेक्टिव देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो पर्सपेक्टिव देखने को मिलेगा आपको किसका, सूबेदार का, ठीक है, सूबेदार सीताराम पांडे का। तो उनका जो पर्सपेक्टिव है वो क्या था, वो पर्सपेक्टिव था कि जो राजा वगैरह गए थे, ये सोर्स वन जो हमने पढ़ा, ठीक है, कि राजा वगैरह जो गए थे, तो राजा वगैरह क्या कर रहे हैं, सिपाही जितने भी हैं सिपाही, तो सारे सिपाही को वो क्या कर रहे हैं, राजा वगैरह एक तरह से बहकाने की कोशिश कर रहे हैं और राजा अपनी गादी बचाना चाहते हैं, अपना सिंहासन बचाना चाहते हैं। इसके चक्कर में वो क्या है कि वो ब्रिटिश के अगेंस्ट में एक कह सकते हैं पूरा कॉन्स्पिरेसी प्लान कर ली उन्होंने और रिवॉल्ट होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखना through the eyes of people, तो मिक्स्ड इमोशंस है, थोड़े से मिक्स्ड इमोशंस है, मिक्स्ड पर्सपेक्टिव्स है, और इस बीच में लोगों ने लेकिन एक चीज तो क्लियर थी कि ये देख लिया कि हाँ रेवोल्यूशन तो होगा भाई, ठीक है, एक रिवॉल्ट, एक बड़ा, एक बड़ी लहर तो आना तय है। ये सारा सब कुछ हमने देखा इस वीडियो लेक्चर में। आई होप आपको यहां तक चीजें समझ में आई हैं कि कैसे क्या चैप्टर चल रहा है हमारा, ठीक है। अब हमने बैकग्राउंड देख लिया था, देखो अभी तक हम चैप्टर में कहां पहुंच गए, ठीक है, ये रिवॉल्ट है, तो 1850, राइटिंग गंदी हो गई है अब कुछ थोड़ी सी, तो 1857, ठीक है। अब क्या होता है 1857, यहां पे हमने अगर देखा तो यहां तक अभी हमने पूरा बैकग्राउंड समझ लिया कि नवाब्स की पोजीशन डिक्रीज होते चले जाती थी, रिफॉर्म एक कारण हो गया, पीजेंट और सिपाहीज वगैरह जो थे वो डिसकंटेंटेड फील कर रहे थे ब्रिटिश एक्शंस के कारण, ठीक। अब हमने एक पर्सपेक्टिव देख लिया, एक रैंडम स्टैंड अलोन टॉपिक था। अब हमें देखना है कि रिवॉल्ट वाले टाइम पीरियड में हुआ है क्या, तो अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम यही चीजें पढ़ने वाले हैं, फाइन, कि रिवॉल्ट में क्या क्या हुआ, कैसे रिवॉल्ट स्प्रेड होता है, फाइन। यहां तक किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. एक और चीज, इसमें कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं आने वाला है, बस हमने उसे रेफरेंस के लिए समझा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.